मल्टीप्लेक्स श्रृंखला का कहना है कि salaar भारत में पीवीआर आइनॉक्स थिएटरों में रिलीज होगी। भारत की सबसे बड़ी मल्टीप्लेक्स श्रृंखला ने तेलुगु फिल्म salaar के निर्माताओं द्वारा एक दिन पहले रिलीज होने वाली शाहरुख खान स्टारर डोंकी के साथ स्क्रीन आवंटन टकराव के कारण दक्षिण भारतीय मल्टीप्लेक्स में फिल्म को रिलीज करने से इनकार करने की अटकलों पर विराम लगा दिया। भारत के सबसे बड़े प्रदर्शक पीवीआर आइनॉक्स ने गुरुवार को स्पष्ट किया कि प्रभास अभिनीत फिल्म salaar वास्तव में निर्धारित रिलीज तिथि पर देश भर के सिनेमाघरों में रिलीज होगी, जिससे निर्माताओं द्वारा दक्षिण भारतीय मल्टीप्लेक्स में फिल्म को एक स्क्रीन पर रिलीज करने से इनकार करने की अटकलों पर विराम लग गया है। एक दिन पहले रिलीज हो रही शाहरुख खान स्टारर डोंकी के साथ अलॉटमेंट क्लैश। हमें फिल्म salaar और पीवीआर आइनॉक्स सिनेमाज में इसकी रिलीज के बारे में कुछ काल्पनिक मीडिया रिपोर्टें मिली हैं। हम ये स्पष्ट करना चाहेंगे कि ये रिपोर्ट गलत है। salaar साल की सबसे प्रतीक्षित फिल्मों में से एक है और यह निर्धारित रिलीज की तारीख यानी 22 दिसंबर 2023 को पूरे भारत के पीवीआर आइनॉक्स सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। गुरुवार दोपहर मल्टीप्लेक्स श्रृंखला पीवीआर आइनॉक्स की भारत और श्रीलंका के 113 शहरों में 1709 स्क्रीन हैं। राजकुमार हिरानी द्वारा निर्देशित हिंदी फिल्म डोंकी और बड़े बजट की तेलुगु फिल्म salaar सीज फायर भाग एक क्रमशः 21 दिसंबर और 22 दिसंबर को रिलीज होने वाली थी। डोंकी को पेन मरुधर द्वारा वितरित किया जा रहा है, जबकि salaar को अनिल थडानी की एए फिल्म्स द्वारा रिलीज किया जा रहा है। ब्रोकरेज फर्म अलारा कैपिटल के अनुसार दोनों फिल्मों से घरेलू नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में कुल मिलाकर 800-900 करोड़ रुपए की कमाई होने की उम्मीद है। ये भी पढ़ें, salaar एडवांस बुकिंग, प्रभास की फिल्म की 14 लाख से ज़्यादा टिकटें बिकी, भारत में 29.50 करोड़ रुपए कमाता है। गुरुवार तक उद्योग के अंदरूनी सूत्रों के बीच ये खबर थी कि salaar के निर्माता शाहरुख खान की डोंकी को स्क्रीन आवंटन में पूर्वाग्रह के कारण दक्षिणी राज्यों में पीवीआर आइनॉक्स और मिराज सिनेमा थिएटरों में अपनी फिल्म प्रदर्शित नहीं करना चाहते थे। salaar के निर्माता होम्बले फिल्म्स के चालुवे गौड़ा ने कथित तौर पर प्रदर्शकों पर कुछ सिनेमाघरों में डोंकी के पक्ष में salaar को दरकिनार करने का आरोप लगाया। गुरुवार दोपहर को माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म एक्स पर होम्बले फिल्म्स के आधिकारिक हैंडल ने पोस्ट किया कि फिल्म ने राष्ट्रीय मल्टीप्लेक्स श्रृंखला पीवीआर आइनॉक्स और सिनेपोलिस को छोड़कर पूरे भारत में गुरुवार आधी रात तक 3.02 मिलियन अग्रिम बुकिंग टिकट बेचे थे। इससे पहले बुधवार शाम को पीवीआर पिक्चर्स के सीईओ कमल ज्ञानचंदानी ने एक्स पर पोस्ट किया था, आमतौर पर हम निर्माताओं से संबंधित मामलों को अपने तक ही सीमित रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये हमारे लिए अपना दृष्टिकोण साझा करने का एक समय है।
हमने पीवीआर आईएनओएक्स में अनुचित प्रदर्शन प्रथाओं के संबंध में कुछ बेतुके इंटरनेट पोस्ट देखे हैं। हमारे सिनेमाघरों में अपनी फिल्में रिलीज करने वाले सभी निर्माताओं के लिए पीवीआर आईएनओएक्स में हम सभी से अधिक सम्मान और सराहना किसी के पास नहीं है। एक ही तारीख पर रिलीज होने वाली बड़ी फिल्मों के मामले में व्यावसायिक असहमति होना स्वाभाविक है। पहली बार नहीं, आखिरी बार नहीं होगा। जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। कृपया इन हास्यास्पद सिद्धांतों को खत्म कर दें। प्रदर्शकों को भरोसा है कि 2023 में भारतीय सकल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पिछले साल के 10,637 करोड़ रुपए को पार कर जाएगा और इस साल 11,000 माइनस बारह हज़ार करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगा, क्योंकि सभी भाषाओं की फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर असाधारण प्रदर्शन किया है। पीवीआर आइनॉक्स ने जुलाई-सितंबर 2023 में लगभग 2000 करोड़ रुपए का रिकॉर्ड उच्च राजस्व दर्ज किया, जो पिछली तिमाही की इसी तिमाही के 686 करोड़ रुपए की तुलना में एक सौ इक्यानवे प्रतिशत अधिक है। बॉक्स ऑफिस पर महामारी के बाद के दो निराशाजनक वर्षों के बाद इस साल बॉलीवुड का प्रदर्शन अच्छा रहा है। शाहरुख खान की दो फिल्मों पठान और जवान ने दुनिया भर में 500 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई की। एनिमल और गदर दो ने भी इस साल हिंदी में खूब कमाई की।